Hello students, welcome to Target Study Point. This is Archana Chauhan and today we will discuss exercise 1.2 of class 10th and chapter name is the real numbers. Okay, uh, अगर आपने अभी तक इंट्रोडक्शन वीडियो नहीं चेक किया है तो प्लीज़ उसको चेक करिए एंड एक्सरसाइज 1.1 ऑल्सो, क्योंकि जो एक्सरसाइज 1.2 है वो सब कुछ मैं इंट्रोडक्शन में जो कॉन्सेप्ट है वहाँ पर डिस्कस कर चुकी हूँ। ठीक है, तो एक बार उसको आप ज़रूर देखें और यहाँ पर, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दिया हुआ है, तो please check it once and after that come to the exercise 1.2। Okay, so let's start. Express each number as a product of its prime factors. ठीक है, तो अब यहाँ पर बात हो रही है प्राइम फैक्टर्स की। हमें, अ, जो भी नंबर्स यहाँ पर गिवन है उनको, अ, प्राइम फैक्टर्स के प्रोडक्ट के, अ, फॉर्म में हमने शो करना है। ठीक है, तो prime factors means <clears throat> prime numbers के प्रोडक्ट को ही हम क्या बोलते हैं, प्राइम फैक्टर्स बोलते हैं। प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? A number which is divisible by itself and one only is called prime numbers. ठीक है, उनका प्रोडक्ट क्या होगा, प्राइम फैक्टर्स होगा। एंड जो सबसे, अ, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर होता है that is 2, इसको हम, अ, इवन प्राइम नंबर भी बोला जाता है, right. So let's start question number 1 part 1। It is 140। इसको हमने प्राइम फैक्टर्स के थ्रू फैक्टराइज करना है। ओके, सो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ, अ, factortreemethod. Okay, so using factortreemethod. So what it is, check कर लेते हैं। 140 को आप कुछ इस तरीके से राइट डाउन कर लेते हैं and just find the number. ठीक है, जो प्राइम फैक्टर होगा वो यहाँ लिखा जाएगा, किससे डिवाइड हो सकता है, 2 से ये डिवाइड हो सकता है, राइट। 2 से कितने टाइम्स आएगा, 7 टाइम्स, है ना, एंड 0। अब 70 को हम चेक करेंगे कि ये किस नंबर से डिविजिबल है, 2 से अगेन, सो 2 3 जा 6, 5 जा 10। Okay, now next prime number is 3, लेकिन 3 से डिविजिबल नहीं होगा, so we will divide with 5 only, so we will get 7 here. ठीक है, so we can write 140 equals to 2 multiply by 2 multiply by 5 multiply by 7. ठीक है, और we can write 2 raised to power 2 multiply by 5 multiply by 7. So in this way we can show 140 as a product of prime factors. Now part second, it is 156. So we will again use a factortreemethod here. So just divide with 2. So it will 2 7 ja 14 and 2 8 ja 16. Okay, now again think कि क्या होगा, किससे डिवाइड हो सकता है। अगेन 2 से हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, 2 3 जा 6 एंड 2 9 जा 18. Now we can divide with 3. So 3 1 जा 3, and 3 3 ज़ा 9. ओके, अब आगे इसको हम डिवाइड नहीं कर सकते। So 156 can be written as 2 multiply by 2 multiply by 3 multiply by 13, और it can be written as 2 raise to power 2 multiply by 3 multiply by 13. Now part 3, it is 3825. Okay, so think first prime factor by which we can divide it. So division के लिए most important thing, uh, you should know all the divisibility test. Divisibility by 2, 3, 4, 5, 7, है ना, ये सब आपको पता होना चाहिए, उससे डिविजिबिलिटी थोड़ा इजी हो जाती है, राइट। अब यहाँ पे चेक करो कि या ये नंबर जो गिवन है क्या वो 3 से डिवाइड हो सकता है। तो चेक करने के लिए क्या करेंगे आप, इन डिजिट्स को प्लस कर लेंगे। तो 3 प्लस 8 प्लस 2 प्लस 5, ठीक है, तो 5 plus 2 7, 7 plus 8 15 plus 3 18. Is 18 divisible by 3? Yes, it is divisible. So ये जो होल नंबर है it can be divided by 3. Okay, so 3 से डिवाइड किया तो कितना आ जाएगा, 3 1 जा 3, 3 2 जा 6 एंड 3 7 जा 21 एंड 3 5 जा 15. ओके, नाउ अब इसको चेक करते हैं क्या ये नंबर भी 3 से डिवाइड होगा। चेक कर लेते हैं, 1 plus 2, 1 plus 2 plus 7 plus 5, 3 plus 7 10 plus, uh, 5 15. Yes, 15 is divisible by 3. Okay, so whole number can be divided by 3. So 3 यहाँ आप राइट डाउन करेंगे एंड 3 4 ज़ा 12 एंड 3 2 ज़ा 6 एंड 3 5 ज़ा 15, 4 2 5. ओके, नाउ अगेन चेक करते हैं क्या 4 plus 2 plus 5, 4 plus 2 6, 6 plus 5 11, can it divisible, divisible by 3? No. ठीक है, तो ये नंबर भी क्या होगा, 3 से डिवाइड नहीं होगा। So we can divide it by 5. 5 की डिविजिबिलिटी क्या होती है, वो यूनिट प्लेस पर, अ, 5 हो 0 हो तो वो नंबर हम 5 से डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो इस नंबर को आप 5 से डिवाइड करेंगे। सो 5 8 जो 40 एंड 5 5 जो 25. ओके, नाउ चेक करिए 5 से ही डिवाइड होगा आगे भी ये नंबर। सो 5 1 ज़ा 5 एंड 5 7 ज़ा 35. ठीक है, 17 ये नंबर किसी और नंबर से डिवाइड नहीं होगा, right. So 3825, how can we write, 3 multiply by 3, 5 multiply by 5 multiply by 17. So we can write it 3 raised to power 2, 5 raised to power 2 multiply by 17.
Now part 4, 5005, ठीक है, चेक करते हैं कि ये किस प्राइम नंबर से डिवाइड हो सकता है। 2 से नहीं होगा, 5 प्लस 5 10 है ना, तो 3 से भी नहीं होगा, तो simply we can divide with 5 only. So it is 5 one ज़ा 5 एंड 0 0 5 वन ज़ा 5। ओके, नाउ अब इसको चेक करते हैं कि 1001 किस नंबर से डिवाइड होगा। 3 से नहीं होगा, 2 से भी नहीं होगा, 5 से भी नहीं होगा, ठीक है। सो, uh, now part fifth that is 7429, ठीक है, देखते हैं कि ये किस नंबर से डिविजिबल है। तो पहले डिविजिबिलिटी चेक कर लेते हैं, 5 से नहीं होगा, 2 से नहीं होगा, एंड इन फैक्ट ये 7 से भी नहीं होगा, ठीक है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि किस नंबर से डिवाइड होगा, है ना। तो इट इज़ डिविजिबल बाय 17, बट ये पता करने के लिए कि ये 17 से, अ, ही डिविजिबल है, आपको इसके पहले की डिविजिबिलिटी आनी चाहिए, है ना। 2 3, अ, 5 4 6 7 8 9 11, है ना, 13, इन सब की पता होनी चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको 17 से डिविजिबिलिटी की आपको यहाँ पे ट्रिक बताने जा रही हूँ, ठीक है। 17 से डिविजिबिलिटी अगर आप करते हो तो आपकी जो ये यूनिट प्लेस डिजिट होती है इसका 5 टाइम्स करना होता है, दैट इज़ नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, एंड जो रिमेनिंग डिजिट है 742 इसमें से सब्ट्रैक्ट करना होगा। जब आप इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ से आपको मिलेगा 12 माइनस फाइव इज़ सेवन एंड 13 माइनस फोर इज़ नाइन एंड सिक्स, सिक्स नाइन्टी सेवन आपको यहाँ से मिलेगा। अब 697 में भी आपको सेम प्रोसेस करना होगा। 697 मीन्स कि जो 7 है इसका 5 टाइम्स, इट इज़ 35, है ना, और यहाँ पर 69, सो 69 में से माइनस करिए, 9 माइनस फाइव, uh, that is 4 and 6 minus 3 is 34. Is 34 is divisible by 17? Yes. Then you can say whole number will be divisible by 17. Okay. Now divided with 17, ठीक है, 17 से जब आप इसको, uh, divide करेंगे, uh, then you will get 17, ये जाएगा 4 times and after that it will go 3 times and 7 times. It is 437. Okay, so 437 it will divisible, uh, 7 to 14 minus this, तो 17 से तो जाएगा नहीं, right? It can be divided by 19. Okay, 19 से जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो इट इज़ नाइन, uh, नाइन टू जब थर्टी एट, है ना, एंड, uh, ये जाएगा फिर 3 times, right? So it is 23. So prime factors of 7429, it will 17 multiply by 19 multiply by 23.
In this question, one more thing, here we need to check divisibility of 19. बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको 19 की डिविजिबिलिटी नहीं पता होगी। So this is additional here, you don't need to, uh, show in your question, just, uh, for checking कि 19 की डिविजिबिलिटी होती कैसे है, सिर्फ वो हमने चेक करना है। So we have here 437, ठीक है, तो 17 से आप चेक कर सकते हो। ओके, अभी 19 से चेक करना है तो करना क्या होगा, जो ये यूनिट प्लेस डिजिट है इसका ट्वाइस कर लीजिए आप, ठीक है, एंड जो रेस्ट ऑफ डिजिट है उसमें ऐड कर लीजिए, ये आ जाएगा 14। आप इसमें ऐड करिए 4 प्लस 3 7 एंड 4 प्लस 1 5। चेक करिए क्या 57 डिवाइड होता है 19 से, yes it will go 3 times, so whole number can be divisible by 19। Now question number 2, find the LCM and HCF of the following pairs of integers and verify that LCM multiply by HCF equivalent to product of the two numbers. ठीक है, हमें ये वेरीफाई भी करना है। ठीक है, तो first of all just do factorization. ठीक है, uh, using a factor tree method. ठीक है, factor tree method का यूज करके, using a factor tree method. Okay, just do factors of 26, कितना यूनिट प्लेस पे 6 है, so it can be divisible by 2, so 2 1 जा 2, 2 3 जा 6, तो 26 के हमारे पास जो फैक्टर्स हैं that is 2 multiply by 13 and do factorization of 91। Check कर लेते हैं 91 कैसे डिवाइड होगा, 1 का ट्वाइस करिए, 1 का ट्वाइस करके 9 में से सब्ट्रैक्ट करिए, 9 माइनस 2 it is 7, divisible by, uh, 7। ठीक है, 7 की डिविजिबिलिटी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। सो 7 वन जा 7, थ्री जा 21। ओके, सो 91 के जो फैक्टर्स हमारे पास आ गए दैट इज 7 मल्टीप्लाई बाय 13। अब फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ हमने फाइंड करना है lcm। lcm में क्या होता है, जो फैक्टर्स कॉमन होते हैं उनको वन टाइम राइट डाउन कर लिया जाता है, बाकी जो बचते हैं उनको एज इट इज़, अ, लिख लिया जाता है। सो 2 ऐसे ही आएगा, 7 ऐसे ही आएगा, 13 दोनों में कॉमन है, that's why we will take it one time only. Okay, so these are the this is the LCM of, uh, uh, 26 and 91। Okay, so just do the multiplication. ठीक है, इनका मल्टीप्लिकेशन अगर आप करते हो तो सेवन टू जो fourteen and fourteen multiply by thirteen we will get 182, right. And HCF दोनों का क्या होगा, hcf केवल जो कॉमन, दोनों में जो कॉमन हो केवल वही नंबर होगा, that is 13 only, right. So now do verification. अब lcm मल्टीप्लाई बाय hcf आप फाइंड कर लीजिए। So it is 182 multiply by 13। Okay, इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करिए तो ये आ जाएगा 182 मल्टीप्लाई बाय 13, 3 2 जा 6, 3 8 जा 24, कैरी 2, 3 1 जा 3, 3 प्लस 2 5, 2 8 1, प्लस कर दीजिए 6 6 13 2. So we will get from here 2 3 6 6, right? Now दोनों नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन हमने करना है, so it should be 26 multiply by 91, है ना। So it will be multiply कर दीजिए 6 2 54 का 4 कैरी 5, 9 2 जा 18, 18 प्लस 5 23, ठीक है, 6 6 3 2, so it is also 2 3 6 66. So यहाँ से आप देख, देख सकते हो जो LCM and HCF का मल्टीप्लिकेशन है that is 2366 and दोनों नंबर्स का भी जो मल्टीप्लिकेशन है that is also 2366. Okay, so we can say LCM multiply by HCF equals to product of two numbers, product of two numbers. Now second part is 510 and 92. Okay, so पहला काम क्या करना होगा, इन इंटीजर्स के लिए हमने प्राइम फैक्टराइजेशन के थ्रू, uh, फैक्टर्स करने होंगे। After that we will, uh, find LCM and HCF. ठीक है, so here I am again, uh, using, uh, the factortreemethod. जब आप इसको एग्ज़ाम में राइट डाउन कर रहे होते हो तब आपको इस तरीके के स्टेटमेंट्स देना ज़रूरी होता है। ठीक है, सो 510, सो सिंपली, uh, आप इसको 2 से डिवाइड कर सकते हो। सो 2 2 जो 4, 5 ज़ा 10 एंड अगेन 5 टाइम्स 10 हो जाएगा। अब ये 5 से डिवाइड हो सकता है या 3 से भी हो सकता है, चेक कर लेते हैं पहले, है ना। 3 से चेक करो, ये हो जाएगा 2 प्लस 5 प्लस 5, 2 प्लस 5 10 प्लस 5 15, 3 से डिविजिबल है। ओके, सो 3 8 ज़ा 24, 5 ज़ा 15 एंड 8 प्लस 5 इज 13। तो अब ये 3 से नहीं होगा, सो 5 से तो हो ही जाएगा क्योंकि यूनिट प्लेस पर 5 हमारे पास है। 5 वन ज़ा 5 एंड 5 सेवन ज़ा 35, सो 5 17 आ गया। नाउ सेकेंड, uh, जो डिजिट है दैट इज़ 92, इसको डिवाइड करते हैं तो 2 से तो होना ही है सिंपली, 2 4 जा 8, 6 जा 12, अगेन 2, 2 2 जा 4, 3 जा, uh, 6। ठीक है, सो यहाँ से हमें ये मिल गया। Now factors of 510, we will have 2 multiply by 3 multiply by 5 multiply by 17. Now factors of 92, it is 2, Uh, multiply by 2 multiply by 23. Okay, so first of all LCM आप फाइंड कर लेंगे। LCM of, uh, 510 and 92 क्या आ जाएगा, जो डिजिट्स दोनों में कॉमन है उनको वन टाइम हम राइट डाउन कर लेंगे। So 2 one time and 3 5 17 and this 2 and 23. Okay, ये हमारे, अ, LCM हो जाएंगे। जस्ट डू द मल्टीप्लिकेशन, थोड़ा यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का काम बढ़ जाता है। तो टू थ्री ज़ा, अ, टू टू ज़ा फोर थ्री ज़ा, अ, ट्वेल्व, फाइव ज़ा सिक्सटी, है ना। तो मल्टीप्लाई करिए जल्दी से, आप भी करिए multiply. So we can write 60 multiply by 17 multiply by 23 and अब इसको आगे सॉल्व कर लेते हैं। 17 और 23 की multiplication. So it is 7 3 ज़ा 21, carry 2, 7 2 ज़ा 14 plus 2 16, 3 2 1 9, 2 plus 1 3, it is 391. And इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं 60 से, तो 0 6 1 ज़ा 6, 6 9 ज़ा 54 का कैरी 5, 6 3 ज़ा 18 plus 5 23, so it is 23460. Okay, ये हो जाएगा। Now find HCF of 510 and 92. HCF के लिए क्या होता है, जो मोस्ट कॉमन फैक्टर है ना, highest common factor, we have only 2 here. ठीक है, दोनों में जो कॉमन है वो केवल 2 ही एक ऐसा फैक्टर है। Okay, now we need to find LCM multiply by HCF. तो LCM हमारे पास है 23460, इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देना है। Then we will get 2 0 2 6 ज़ा 12 का 2 कैरी 1, 2 4 ज़ा 8 प्लस 1 9, 2 3 ज़ा 6, 2 2 ज़ा 4. So we have 46920. Now we need to calculate product, uh, product of two numbers. तो 510 multiply by 92, तो इसको तो करना ही होएगा। ठीक है, 2 0 1 10 and 9 0 9 45. ठीक है, so it is 5 0 2 9 and 6 and 4, so we have again 46920. ठीक है, तो आप यहाँ से देख सकते हो कि जो दोनों का प्रोडक्ट है वो और जो LCM और HCF का प्रोडक्ट है वो था equal. So we can say it is verified, और you can write LCM multiply by HCF equivalent to product of two numbers. Okay, and it's verified. Now move to next part.
Now part 3 we have here 336 and 54. ठीक है, इन दोनों के लिए हमें इसको वेरीफाई करना है, right. So first of all we will use tree method, factor tree method. ठीक है, so just using factortreemethod. Okay, just do factorization. 336, so it is 2 से divisible हो जाएगा, 2 1 जा 2, 2 6 जा 12 and 8 जा 16. Now again with 2 we can divide it, 2 8 जा 16 and 2 4 जा 8. So 2 से फिर हो जाएगा 2 4 जा 8, 2 2 जा 4 and again 2 से 2 2 जा 4, 1 जा, uh, 2 हो जाएगा and in the last we have 3 and 7 at this place, right? Now second number we have 54. So again इसको 2 से डिवाइड कर सकते हैं. So 2 2 जा 4 7 जा, uh, 14 and 3 से हो जाएगा 9 जा 27 and 3 से 3 टाइम्स चला जाएगा, 3 3 जा 9. Okay, now write down the factors. So 336 के फैक्टर्स हैं 2 multiply by 2 multiply by 2 and 3 multiply by 7, right? 54 के फैक्टर्स है 2 multiply by 3 multiply by 3 multiply by 3. Now LCM निकाल लेना है इनका, थर्ड 336 एंड 54. सो जो नंबर्स रिपीटेड हैं उनको हम वन टाइम राइट डाउन करेंगे, जैसे यहाँ पे 2, ये दोनों रिपीटेड हैं and one time 3. So 2 multiply by 3 है ना, ये एक 2 और 3 एक बार आएंगे एंड बाकी का जो, अ, रेस्ट ऑफ फैक्टर्स हैं उनको आप मल्टीप्लिकेशन में as it is write down कर लेंगे. ठीक है, सो 3 वन टाइम है ना, और ये वाला 3 3 and 7. Now write the factors of 54. Uh, sorry, इनका अभी तो मल्टीप्लिकेशन करना होएगा. Okay, so HCF of 336 and 54. So most commons are, there are common, there are two digits only. First one is 2 and, uh, 3. Okay, तो its multiplication is 6. ओहो, इसका मल्टीप्लिकेशन मैं भूल गई हूँ करना. ठीक है, तो 7 we have. So 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16, 3 जा 48 है ना. यहाँ तक का मल्टीप्लिकेशन मैं राइट डाउन कर चुकी हूँ. एंड 3 3 जा 9, 9 7 जा 63. Okay, now do the multiplication of 48 and 63. So it is 3 8 जा 24 carry 2, 3 4 जा 12 plus 2 it is 14, and 6 8 जा 48 carry 4, and 6 4 जा 24 plus 4 it is 28. So on adding them we will get 4, 8 plus 4 is 12 and 8 plus 2 is 10 and 3. So its multiplication is 3024, right? Now HCF we already done here, it is 6. So we need to find LCF, LCM and HCF. इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन भी हमने फाइंड करना होगा। So it is 3024 and multiply by 6. So its value, uh, by multi 6 4 जो 24, uh, का 4 carry 2 and 6 2 जो 12 plus 2 that is 14, right, and 6 3 जो 18. ओके, सो इन दोनों का तो जो मल्टीप्लिकेशन है वो ये आ गया है 18144. नाउ क्या हमने और फाइंड करना होगा, इन दोनों नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन हमने फाइंड करना है, ठीक है। So just do that, 336 multiply by 54, 6 4 जो 24 कैरी 2, 4 3 जो 12 प्लस 2 14 कैरी 1, 4 3 जो 12 प्लस 1 13 एंड 5 6 जो 30 कैरी 3, 5 3 जो 15 प्लस 3 18 कैरी 1 and 5 3 जो 15 plus 1 16. Okay, so 4 4 8 plus 3 11 and 8 1, it is also 1 8 1 4 4, ठीक है। ओके, सो यहाँ से आप देख सकते हो कि जो हमारे पास LCM and HCF का प्रोडक्ट है that is 18144 and जो नंबर्स का प्रोडक्ट है that is 18144 and both are equal, so it is verified, है ना, ये वेरीफाई हो चुका है। And in the last you can write here LCM multiply by HCF equals to product of two numbers, product of two numbers. Now let's move to question number 3. Find the LCM and HCF of the following integers by applying the prime factorization method. So इस टाइप के क्वेश्चंस हमने पहले भी बहुत किए हैं, है ना, नाइन्थ में जब आप थे तब भी किए थे एंड यहाँ पर भी आपको करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वही आपका पुराना method that is, uh, factortreemethod की हेल्प से हम यहाँ पर इनका LCM and HCF find करेंगे, उसके लिए फैक्टराइजेशन करना होगा, ठीक है। So first of all find the factors of 12. So, uh, by factortreemethod, so it is 2 6 12 and 2 3 6, ठीक है। आप एक डायरेक्टली भी लिख सकते हो क्योंकि ये तो छोटे-छोटे डिजिट्स हैं, है ना, तो इनको तो हम डायरेक्टली भी लिख सकते हैं। सो 3 5 ज़ा 15 हो जाएगा एंड 21, सो इट इज़ 3 7 ज़ा 21. Okay, just write down the factors of, uh, these digits here. So factors of 12 we have 2 multiply by 2 multiply by 3, and factors of 15 we have 3 multiply by 5, and factors of 21 we have 3 multiply by 7. ठीक है, अब इनका हमने फाइंड करना है, HCF पहले कर देते हैं, ठीक है। HCF क्या हो जाएगा, अ, HCF of 12, 15 and 21. क्या होना चाहिए? जो मोस्ट कॉमन डिजिट है, जो तीनों में जो डिजिट कॉमन आ रही होगी वही हमारा यहाँ पर फैक्टर हो जाएगा, है ना, कॉमन फैक्टर आ जाएगा। सो, आप देख सकते हैं जो तीनों में डिजिट हमारे पास है that is 3 only. So HCF of 12, 15 and 21 will be 3. Okay, now check for LCM. LCM of 12, 15 and 21 क्या होएगा? जो मोस्ट कॉमन डिजिट है, जो तीनों में कॉमन है, उसको वन टाइम लिखा जाएगा and rest of digits can be written one time only. ठीक है, so it is the, uh, LCM of 12, 15 and 21. Just do the multiplication. So 3 2 ja 6 2 ja 12 5 ja 60 and 60 into 7 means 420. So its answer is 420. Now second part is we need to find the LCM and HCF of 17, 23 and 29. So यहाँ पर तो आपको ट्री बनाने की ज़रूरत ही नहीं होगी, क्यों? All these three numbers are prime numbers. ठीक है, so जो 17 के फैक्टर्स होंगे that is 1 into 17 and 23 1 multiply by 23 and 29 1 multiply by 29. So it's very simple. HCF of 17, 23 and 29 equals to 1. ठीक है, एक ही नंबर ऐसा है जो तीनों में कॉमन है, that is only 1. So LCM of 17, 23 and 29, just multiply these three numbers. ठीक है, सो मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 23 को पहले मल्टीप्लाई करना होगा 17 से, 7 थ्री ज़ा 21, 7 टू ज़ा 14 plus 2 it is 16, 3 2 1 plus 6 3 9 and 2 plus 1 3. Okay, अब ये जो नंबर है इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं 29 से, 9 वन ज़ा 9, 9 नाइन ज़ा 81 का 1 कैरी 8, 9 थ्री ज़ा 27 plus 8 it is 35 and 2 1 ज़ा 2, 2 9 ज़ा 18 कैरी 1, 2 3 ज़ा 6 plus 1 7, 9 2 plus 1 3, 13 and it is 11. Okay, so यहाँ से जो हमें LCM मिला है that is 11339. Just move to next part. Now part 3, using factortreemethod. ठीक है, just factorize these three numbers. So 8 के फैक्टर्स आप करते हैं तो 2 4 जा 8 and 2 2 जा 4, right? Now do factorization of 9, so it is 3 3 जा 9. You have to show in the examination, right? So आपको दिखाना होगा ये करके. 5 5 जा 25. Now write down, write down the factors. So it is 2 multiply by 2 multiply by 2 and 9, 3 multiply by 3 and 25, it is 5 multiply by 5. And see here, अगर हम hcf की बात करते हैं तो कोई भी डिजिट तीनों में कॉमन नहीं है. Okay, that's why HCF of 8, 9 and 25 will be 1 only, and LCM of 8, 9 and 25 multiplication of these all digits. Okay, so 2 multiply by 2 multiply by 2 and 3 multiply by 3 and 5 multiply by 5. Check करते हैं, एक तरीके से देखा जाए तो इन तीनों नंबर्स का ही मल्टीप्लिकेशन है, right? So it is 8 multiply by 9 multiply by 29. It is, uh, you can do 70, 8 9 जो 72 multiply by 25 and multiply कर दीजिए, पर 25 2 जो 50, carry 5 and, uh, 25 7 जा 175 plus 5, it is 180. So LCM of 8, 9 and 25 will be 1800. Okay. Now question number 4 is given that HCF of 306 and 657 is equivalent to 9. So we need to find here LCM of 306 and 567. Okay, so what we have to given here, just write down first it. Uh, given है HCF, है ना? HCF हमें given है 306 and 657 का, वो कितना है? 9 है। ओके, अभी अभी हमने, अ, एक फॉर्मूला, अ, लास्ट क्वेश्चन में किया था, that was, uh, that was LCM multiply by HCF equivalent to product of two numbers. ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ द नंबर्स और प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स आप सिंपली बोल सकते हैं। ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ द नंबर्स कर देते हैं। ओके, सो LCM हमने फाइंड करना है, HCF हमें गिवन है, नंबर्स हमको पता है, that is 306 multiply by 657. So LCM find कर लेंगे। ये number 9 is in multiplication, that's why it will go in division, right?
सो 9 से, अ, इसको डिवाइड कर देंगे। अब चेक कर लो इनमें से कौन सी डिजिट डिवाइड हो सकती है, तो डेफिनेटली 306, क्योंकि एडिशन करो 6 प्लस 3 9 हो जाएगा, 9 is divided by 9, that's why whole number can be divisible by 9। So 9 से डिवाइड कर देते हैं, अ, 9 टू जा 18, 3 जा 27, ओके, तो 3 टाइम्स आएगा एंड यहाँ से 3 बचेगा तो 9 4 जा 36। From here we will get 34 multiply by 657, ठीक है। अब इन दोनों का आप मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए। सो इट इज़ 4 सेवन जा 28, कैरी 2, 4 5 जा 20 प्लस 2 2, 22 हो जाएगा एंड 4 6 जा 24 प्लस 2 26 एंड 3 सेवन जा 21, कैरी 2, 3 5 जा 15 प्लस 2 17, कैरी 1, 3 6 जा 18 प्लस 1 19, 8 3 6 प्लस 7 13 एंड 9 प्लस 2, 11 प्लस 1 12 एंड 2, ठीक है। तो जो इसका आंसर आ जाएगा मल्टीप्लिकेशन के बाद 22338। सो LCM क्या हो जाएगा 22338। सो आप यहाँ पर राइट डाउन कर सकते हैं, hence LCM of 306 and 657 is 22338. Question number 5, check whether 6 raised to power n can end with the digit 0 for any natural number n। ठीक है, यहाँ पर हमें चेक करना है और ये बताना है कि जो 6 रेज टू पावर n है वो जो, अ, अगर इसको सॉल्व करें तो ये 0 डिजिट के साथ में एंड होगा और किसी भी n की वैल्यू के लिए, n क्या है यहाँ पर नेचुरल नंबर है, ठीक है। तो इस टाइप के जितने भी क्वेश्चंस होते हैं स्टूडेंट्स उनको आप एजम्पशंस के थ्रू करेंगे, ठीक है। आप सपोज करोगे पहले कि ठीक है ये एंड हो जाएगा 0 के साथ में, है ना, एंड लास्ट में कॉन्ट्रडिक्शन हम यहाँ पर कर देते हैं कि हमने जो स्टेटमेंट की कही थी वो गलत है, है ना। बाद में इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे एंड चेकआउट करेंगे कि ये होगा कि नहीं होगा, ठीक है। और लास्ट में एक स्टेटमेंट दे दी जाती है कि जो हमने एजम्पशंस ली थी, है ना, वो क्या हो गई, रॉन्ग हो गई, ठीक है। सो सी देखते हैं कैसे इसको करना है। यहाँ पर, अ, here you can write here n is a natural number, ठीक है, एन क्या है, एक नेचुरल नंबर है, ठीक है। और लेट कर लेते हैं, let 6 raise to power n and in 0, ठीक है, मान लिया कि जो 6 रेज टू पावर एन है वो एंड करेगा 0 पर। इसका मतलब क्या होना चाहिए, जो 6 रेज टू पावर एन है इज डिविजिबल बाय 5, ठीक है, इसका अगर वो एंड करेगा 0 से तो इसका मतलब ये 5 से डिवाइड होना चाहिए। ओके, बट यहाँ पर क्या है, the prime factors, but the prime factors of 6 क्या है, 2 मल्टीप्लाई बाय 3, दो फैक्टर्स हो गए, 2 एंड 3 हो गए, तो इसका मतलब 6 रेज टू पावर एन को हम क्या लिख सकते हैं, 2 multiply by 3 raise to power n. Okay, but यहाँ पर, अ, यहाँ पर एक बात और देखना होगा कि जो हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते थे, है ना, in the prime factorization of 6 raise to power n there is no factor of 5, ठीक है, यहाँ पर कोई भी फैक्टर ऐसा नहीं है जो 5 में आ रहा हो, ठीक है। So by the fundamental theorem of arithmetic, ठीक है, every composite number, every composite number can be expressed as a product of primes and this factorization is, just write the statement, factorization is unique, ठीक है, apart from the order in which the prime, in which the prime factorization occurs, ठीक है। अब, अब ध्यान से देखो, समझो इस बात को। क्या किया हमने कि जो 6 रेज टू पावर एन था हमने उसको मान लिया कि ये 0 पर एंड होगा। अगर 0 पर एंड होगा तो 5 से डिवाइड होना चाहिए, बट हमने देखा जो 6 के फैक्टर्स है वो क्या है, 2 मल्टीप्लाई बाय 3 है, तो इसका मतलब जो फैक्टर्स बने 2 रेज टू पावर एन और 3 रेज टू पावर एन।
बट प्राइम फैक्टराइजेशन में यहाँ पर देख रहे हैं कि कोई भी ऐसा फैक्टर नहीं है जो कि 5 हो, है ना, कोई भी ऐसा फैक्टर नहीं है जो कि 5 हो। तो उस केस में by the fundamental theorem of arithmetic क्या कहना कहते हैं, every composite number can be expressed as a product of primes and this factorization is unique apart from the order in which the prime factorization occur. Doesn't matter कि किस ऑर्डर में आप उनको रख रहे हैं, है ना, बट इट शुड बी क्या, इट शुड बी कि product of primes and factorization is unique apart from the order. Order कुछ भी हो, ओके, बट 0 होने के लिए यहाँ पर 5 होना नेसेसरी था, 2 तो था। याद करिए आप, क्या हमने एक, अ, थ्योरम उसमें जब हम पढ़ रहे थे तो क्या होना चाहिए था, 2 raise to power m and 5 raise to power n, order कुछ भी हो डजेंट मैटर, ठीक है। बट यहाँ पर जो ये 3 है इसकी वजह से क्या हुआ कि जो हमारा एजम्पशन था वो रॉन्ग हो गया है, ठीक है। सो यहाँ पर आप राइट डाउन कर दीजिएगा, लास्ट स्टेटमेंट इसका हम दे देंगे कि our assumption that 6 raised to power n ends in 0 is wrong. क्या बोल दिया हमने कि जो हमने एजम्पशन किया था 6 raised to power n 0 से एंड होता है वो गलत है। सो, क्या होगा, thus there does not, there does not exist any natural number n for which 6 raised to power n ends with 0. Now question number 6, explain why 7 into 11 into 13 plus 13 and 7 into 6 into 5 into 4 and multiply by 3 multiply by 2 multiply by 1 plus 5 are composite numbers. ठीक है, तो पहले तो यहाँ पे डिफरेंस देखना होगा कि प्राइम नंबर्स एंड कंपोजिट नंबर्स में डिफरेंस क्या है। ठीक है, प्राइम नंबर्स मैं पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ इंट्रोडक्शन, अ, वीडियो में इस चैप्टर के, तो अगर आप वहाँ से चेक करना चाहें तो वहाँ भी आप जा सकते हैं। ठीक है, एक बार यहाँ पर ही देख सकते हैं, जो सबसे छोटा प्राइम नंबर होता है दैट इज़ 2, तो इसके दो ही फैक्टर होते हैं, एक तो 1 और एक ये खुद, सो 1 एंड 2। ठीक है, prime number a number which is divisible by 1 and itself only is called a prime number. ठीक है, एंड कंपोजिट नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं, दो से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। अभी और चेक कर लेते हैं, जैसे थ्री है तो थ्री के भी हमारे पास दो ही फैक्टर्स होंगे, एक तो वन होगा दूसरा थ्री होगा, राइट। अगर मैं बात करूं कंपोजिट नंबर्स की, if I have number eight, eight की अगर मैं बात करती हूँ तो इसके एक तो वन हो जाएगा, टू हो जाएगा and next one is four हो जाएगा एंड ये एट खुद भी हो जाएगा। तो यहाँ क्या हुआ, दो से ज़्यादा फैक्टर्स हो गए, ठीक है। तो एक ऐसा नंबर जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स हों वो क्या हो जाता है, कंपोजिट नंबर हो जाता है, ठीक है। I hope ये बात समझ आई होगी आपको कि कंपोजिट नंबर्स और प्राइम नंबर्स में क्या डिफरेंस है, ठीक है। अब क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर पहला पार्ट इसमें जो दिया हुआ है this one, ये गिवन है seven multiply by eleven multiply by thirteen plus thirteen, ठीक है। इसको हमें बताना है कि ये कंपोजिट नंबर है या नहीं है, ठीक है। सो चेक करते हैं। थर्टीन देखो यहाँ से कॉमन किया जा सकता है, थर्टीन को कॉमन किया तो seven multiply by eleven plus one रहेगा एंड थर्टीन और यहाँ से seventy seven plus one it is seventy eight, ठीक है। तो यहाँ से हमें थर्टीन एंड सेवेंटी एट मिल गया है, ठीक है। अब देखो थर्टीन इंटू सेवेंटी एट, अब सेवेंटी एट को फर्दर आप फैक्टराइज कर सकते हो, है ना। सेवेंटी एट को अगर आप फैक्टराइज करें तो it can be divisible by two, so two three जा सिक्स एंड नाइन जा eighteen, so I can write thirteen multiply by thirty nine multiply by two. तो these are more than two factors, ठीक है। और ये फैक्टर्स किसके हैं, ये इस पूरे एक्सप्रेशन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। ओके, सो आप यहाँ से क्या बोल सकते हैं कि जो गिवन एक्सप्रेशन था, है ना, so you can say thirteen multiply by seventy eight is a composite number, ठीक है। अब नेक्स्ट uh, पार्ट के लिए इसका चेक करते हैं। हमारे पास है यहाँ पर seven multiply by six multiply by five four three two one plus five. See यहाँ से हम क्या कॉमन कर सकते हैं, दैट इज़ ओनली फाइव, तो फाइव को कॉमन कर लेते हैं। तो ये बनेगा फाइव कॉमन करने के बाद seven multiply by six four three two one plus one. Okay, थोड़ा सा सॉल्व करिए इसको, तो आप यहाँ से भी डायरेक्टली इसको लिख सकते हैं, बट कोई बात नहीं, अभी आप इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर लेते हैं। सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर एंड प्लस वन मल्टीप्लाई कर लेते हैं ट्वेंटी फोर को, फोर टू ज़ा एट, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, ठीक है, six plus four ten and eight plus two ten हो जाएगा। सो यहाँ से मिलेगा one thousand eight plus one and it is Five multiply by one thousand nine. अब देखो स्टूडेंट, यहाँ भी क्या हुआ है, इस एक्सप्रेशन के हमारे पास दो फैक्टर हैं, बट अगर एक बात यहाँ से चेक करें तो क्या वन भी तो एक फैक्टर होगा ना, वन भी एक फैक्टर होगा। तो अब इस एक्सप्रेशन के हमारे पास नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हो गए, three, that is more than two. Okay, that's why what we will say, जो ये है क्या हो जाएगा, कॉम्पोजिट नंबर्स हो जाएंगे। ठीक है, so you can write, uh, 5 multiply by 1009 is a composite number. ठीक है, इनका नाउ क्वेश्चन नंबर 17, uh, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। ठीक है, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। There is a circular path around a sport field. ठीक है, स्पोर्ट फील्ड है, उसके चारों तरफ इस तरीके से एक सर्कुलर पाथ है। Sonia takes 18 minutes to drive one round of the field. Let suppose कि वो कार से ड्राइव, कार से, अ, रन कर रहे हैं, ठीक है, तो एक इस, इसका कंप्लीट राउंड लगाने में सोनिया को 18 मिनट्स लगते हैं। ठीक है, तो लेट सपोज सोनिया को मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ प्लस साइन से। ठीक है, तो यहाँ पर मैं एक स्टार्टिंग पॉइंट, अ, जनरेट कर देती हूँ। लेट सपोज कि यहाँ से वो प्लस, दिस इज सोनिया। ठीक है, सोनिया यहाँ से चलना स्टार्ट करती है। एंड दूसरा क्या है, Ravi, while Ravi, question read करिए, while Ravi takes 12 minutes for the same, और रवि भी यहाँ से स्टार्ट करता है। तो लेट्स सपोज रवि को मैं सर्कल से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, तो रवि ने भी यहाँ से स्टार्ट किया है ना, तो ये मैंने बोल दिया कि ये क्या बन गया, स्टार्टिंग पॉइंट ये हो गया। ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट ये हो गया। ठीक है, सोनिया ने यहाँ से स्टार्ट किया, ठीक है, एक राउंड कंप्लीट किया और एक राउंड कंप्लीट करने में सोनिया को 18 मिनट्स लग रहे हैं। ऐसे ही रवि ने भी यहीं से स्टार्ट किया, ठीक है, और उसको एक राउंड लगाने में 12 मिनट्स लग रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो रवि है वो एक फास्ट ड्राइवर है, थोड़ा सा फास्ट वो चल रहा है, ठीक है, एंड सोनिया थोड़ा सा स्लो है क्योंकि वो एक राउंड लगाने में क्या हो रहा है, 18 मिनट्स उसको लग रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ से देखो करना क्या है, suppose they both start at the same point and the same time, दोनों ने एक ही जगह से एक ही टाइम पर स्टार्ट किया है चलना, and go in the same direction, और दोनों को जाना भी क्या है, सेम डायरेक्शन में जाना है। And after how many minutes, see after how many minutes will they meet again at the starting point, वो मिलेंगे तो कई बार रास्ते में, बट हमें ये बताना है कि स्टार्टिंग पॉइंट पर वो कितने मिनट बाद एक दूसरे से मिलेंगे। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। जो सोनिया है वो किस तरीके से चल रही है, कितना चल रही है। सोनिया को वक्त लग रहा है 18 मिनट्स, ठीक है, 18 मिनट्स पर राउंड, ठीक है, इतना चल रही है। एक राउंड कितने में, 3 मिनट्स में कंप्लीट कर रही है। ऐसे ही जो रवि है उसको कितना वक्त लगता है, 12 मिनट्स पर राउंड, ओके, ठीक है। अब यहाँ पर ये मान लेते हैं let Sonia meets Ravi after X round. मान लिया कि जो सोनिया है वो रवि से एक्स राउंड के बाद में मिलती है, ठीक है। तो यहाँ से टाइम टेकन कितना आ जाएगा, टाइम टेकन बाय सोनिया कितना होना चाहिए, 18x, ठीक है, और you can say 18 multiply by x. In the same manner आप लेट कर सकते हैं, let Ravi meets Sonia after Y rounds. क्यों ऐसा, क्यों अलग अलग क्यों? क्योंकि भाई सोनिया थोड़ा सा स्लो चल रही है, रवि थोड़ा फास्ट है, तो वो तेज से राउंड लगा रहा है, तो उसके नंबर ऑफ राउंड ज़्यादा होंगे, तो that is by Y rounds. तो टाइम टेकन बाय रवि क्या होना चाहिए आपके हिसाब से, इट इज़ 12 मिनट्स, तो 12 मल्टीप्लाई बाय एक्स। ओके, सो अब यहाँ पर एक बात समझो, वो मिलेंगे तो कई बार, बट हमें ये बताना है कि स्टार्टिंग पॉइंट उनका क्या होगा, ठीक है। तो एक तरीके से आपको यहाँ पर उसका देखो कैसे, भाई हमने लिखा 18 multiply by x and 12 multiply by x, तो इसका मतलब क्या होगा, दोनों का टाइम जब इक्वल होगा तभी तो ये दोनों से मिलेंगे एक साथ स्टार्टिंग पॉइंट पर, तभी तो मिलेंगे जब दोनों का टाइम इक्वल होगा। ओके, तो टाइम इक्वल अगर है तो इसका मतलब जो यहाँ पर x है, है ना, वो क्या होगा, 12 का मल्टीपल होगा। ऐसे ही सॉरी यहाँ जो रवि का y है ना, ये तो हम्म, जो y है that is multiple of 12 and जो x है that is multiple of 18। तो इसका मतलब क्या होना चाहिए, यहाँ पे इन दोनों का कॉमन मल्टीपल होना चाहिए, ठीक है, कॉमन मल्टीपल होना चाहिए। लेकिन एक बात और है यहाँ पर कि कम से कम, कम से कम टाइम में उनको मिलना है, कम से कम टाइम में मिलना है, इसका मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल होना चाहिए, ठीक है। अब least common multiple of 18 and 12, और लीस्ट कॉमन मल्टीपल क्या होता है, इट इज lcm, ठीक है। तो इसका मतलब हमें इन दोनों में जो रवि टाइम ले रहा है और जो सोनिया का जो टाइम है, दोनों का क्या फाइंड कर देना है, lcm फाइंड कर देना है। ओके, सो इस क्वेश्चन को डायरेक्टली ना करके समझ के करें, ठीक है, ताकि इस तरीके का कोई और भी क्वेश्चन आता है तो उसको आप इजीली सॉल्व कर सकें।
Now solve it, जैसे एग्जाम्पल एग्जाम में आपको करना है कुछ इस तरीके से सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। So you can write time taken by Sonia, ठीक है, to drive one round of the field क्या हो जाएगा, 18 मिनट्स, ठीक है। अभी क्या होगा कि time taken by Ravi to drive one round of the field, it is 12 minutes. Okay, so we need to find here LCM. So LCM के लिए आप 18 के फैक्टर्स करेंगे, ठीक है। सो 18 के फैक्टर्स 2 9 एंड 9 के फैक्टर्स 3 एंड 3। ओके, एंड 12 के भी फैक्टर्स कर लेते हैं, तो 2 6 and 2 3, right. So factors of 18 we have 2 multiply by 3 multiply by 3 and factors of 12 are 2 multiply by 2 multiply by 3. Okay, LCM हमने फाइंड करना है, तो जो डिजिट्स कॉमन है आ, इनको लिख लेते हैं, ये कॉमन है and 3 is also common. So factors will be 2 multiply by 3 multiply by 3 and 1 2 more, ठीक है। तो इनका मल्टीप्लिकेशन 2 3 जा 6, 6 3 जा 18, 2 जा 36, ठीक है। 36 क्या है, दोनों का लीस्ट कॉमन फैक्टर है। Okay, so we can say they will meet again at the starting point after 36 minutes.